नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का Sanskar Classes में। तो देखिए आज हम आप लोगों के लिए 50 बड़े ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं। आपकी आने वाली एग्जाम बीएसटीसी के लिए बड़ी ही उत्तम एवं लाजवाब एक क्लास रहने वाली है, क्योंकि हूबहू देखने को एवं छपने को ये क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो ध्यानपूर्वक आप क्वेश्चनों का जवाब देना है। तो कल मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था, इसका जवाब आप लोगों ने दिया कि नहीं दिया, किसी बच्चे ने दिया नहीं था शायद जो। अब इसका आंसर आप लोगों को देख लेना है क्या राइट आंसर होने वाला है। राजस्थान में दूसरा स्थान जहां क्रांति की शुरुआत हुई थी, देवली थी, एरिनपुरा, नीमच या फिर नसीराबाद। राजस्थान में दूसरा स्थान जहां क्रांति की जो शुरुआत हुई थी वो कौन सा स्थान था? वो था नीमच। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों को लिख लेना है। दूसरा स्थान कौन सा था भाई? नीमच, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए बिथोड़ा के युद्ध में खुशहाल सिंह के नेतृत्व में क्रांतिकारियों ने सेना ने किस अंग्रेज अफसर की सेना को हराया था भाई? देखिए कैप्टन सावरकर, जनरल रॉबर्ट्स या हो जाएगा ब्रिगेडियर जॉर्ज लॉरेंस या कैप्टन हिटकॉक। कमेंट करके जल्दी जल्दी बताएं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका कैप्टन हिटकॉट, बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, एकदम बिल्कुल परफेक्ट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए 1922 में राजपूताना में गवर्नर जनरल के एजेंट निम्नलिखित में से कौन थे भाई? बताओ। 1922 में राजपूताना में गवर्नर जनरल के एजेंट निम्न में से कौन थे? देखिए चार्ल्स मेटकॉफ, रिचर्ड वेलेस के हो जाएगा, रॉबर्ट्स हॉलैंड हो जाएगा, वॉरेन हेस्टिंग हो जाएगा भाई। बताओ आंसर क्या होगा? एक भी बच्चे को मिस नहीं करना क्वेश्चन। देखिए इसका रॉबर्ट हॉलैंड एकदम बिल्कुल राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी करके जो। देखिए नीमूचना हादसा कब हुआ था? अब इसका आंसर बताओ, नीमूचना जो हादसा हुआ था ये कब हुआ था? 14 मई 1925 को, 11 मई 1930 को, 15 अगस्त 1935 को या 14 जुलाई 1929 को? इसका आंसर आप लोगों को बताना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई? 14 मई सन 1925 आप लोगों का बिल्कुल परफेक्ट क्वेश्चन हो जाएगा। याद रख लेना भाई, आप लोग भूल मत जाना। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय धौलपुर का शासक कौन था? आपको पता है धौलपुर का शासक बताना कौन था भाई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो, ठीक है, राम सिंह, उदयभान सिंह, कीरत सिंह या भगवंत सिंह। आंसर बताओ क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा भाई Bhagwant Singh. Option number D आप लोगों को लिख लेना है, Bhagwant Singh is the right answer. Rajasthan में अठारह सौ सत्तावन में पहला विद्रोह कब और कहां पर हुआ था? अठारह सौ सत्तावन के अंदर पहला जो विद्रोह हुआ था कब और कहां पर हुआ था? कमेंट करते रहे भाई जल्दी जल्दी। ये हुआ था 28 मई सन अठारह सौ सत्तावन में नसीराबाद अजमेर के अंदर। लिख लेना ये आप लोगों को भूल मत जाना। और ये जितने भी क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूं बिल्कुल नए सेशन पर आधारित है, एक भी क्वेश्चन को मिस नहीं करना है आप लोगों को, ठीक है। चलिए देखिए माधो सिंह व गोविंद सिंह का संबंध निम्नलिखित में से किस किसान आंदोलन से था? माधो सिंह और गोविंद सिंह का जो संबंध था किस किसान आंदोलन से संबंध था? आंसर बताओ। ये हो जाएगा आपका अलवर किसान आंदोलन से। कौन से था भाई? अलवर किसान आंदोलन, बिल्कुल राइट आंसर लिख लेना है। महात्मा गांधी ने किस घटना को जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना बताते हुए इसे देखिए दोहरी डायरी साई कहा जाता है? बताओ भाई, दोहरी डायर साई कहा जाता है, डायर साई कहा जाता है। बताओ भाई कौन सा था ये? ये हो जाएगा आप लोगों का निमूचना हत्याकांड, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा निमूचना हत्याकांड। घबराओ मत, हर क्वेश्चन लाजवाब है। देखिए आयो इंग्रेज मुल्क में ऊपर किसकी रचना है? आयो देखिए इंग्रेज मुल्क में ऊपर किसकी रचना है? दुरसा आडा की, बांकीदास की, केसरी सिंह बारेठ की, या हो जाएगा आपका गिरधर आसिया की। अब बताओ भाई 59 का आंसर ये हो जाएगा आपका बांकीदास, एकदम बिल्कुल परफेक्ट क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर बी करके। घबराइएगा मत, शानदार आपका सेशन चल रहा है। मैं सरकार की नौकरी करूंगा तो अंग्रेजों को भारत से बाहर कौन खदेड़ेगा, किसका कथन है? ये क्वेश्चन बड़ा लाजवाब है। पहले तो इस पे मोस्ट लगा लो, क्योंकि यहाँ पर एक क्वेश्चन आया है वर्ड खदेड़ने का, क्योंकि खदेड़ने के तो अपना काम एक ही किया करता था बंदा, महाराणा प्रताप है, जो बोलता था कि दुश्मनों को अपनी सरजमीन पर पैर ना रखना दूंगा, खदेड़ के रख दूंगा जो भी अपने मुल्क के अंदर अपने दुश्मन है भाई, ठीक है। तो यार महाराणा प्रताप के लिए एक लाइक तो बनता है, कर दो भाई एक बार लाइक। और सुनो भाई ध्यान से, ये अपनी क्लास कितने बजे चलती है? 8 पीएम पर डेली अपनी चल जाती है, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बीएसटीसी पीटीईटी सबके लिए एक क्लास बड़ी उत्तम रहती है, राजस्थान जीके का नया पैटर्न एकदम, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा भाई अर्जुन लाल सेठी, ठीक है, अर्जुन लाल सेठी एकदम बिल्कुल राइट आंसर होगा। रूपा जी एवं कृपा जी शहीदों का संबंध किस किस किसान आंदोलन से था? रूपा जी एवं कृपा जी शहीदों का संबंध आप लोगों को बताना है। बूंदी, बेंगू, बिजोलिया या फिर बीकानेर, आंसर बताओ भाई। इसका बेंगू बिल्कुल परफेक्ट क्वेश्चन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करके। कौन सा? Bengu is the right answer होगा, बेंगू, ठीक है। निम्नलिखित में से गलत युग्म की पहचान कीजिएगा। अब बताओ भाई, गलत युग्म की पहचान करके आप लोगों को बताना है लाडले बच्चों, ठीक है। ये हो जाएगा आपका सिरोही प्रजामंडल देशराज सिंह, क्या बात है, Sirohi Prajamandal Deshraj Singh is the right answer, ठीक है। सिरोही प्रजामंडल देशराज सिंह, एकदम आप लोगों ने सेशन को शेयर नहीं किया तो कर दो यार, लाइक नहीं किया तो कर दो, अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप स्टेटसों पर लगा लो। देखिए बारदोली आंदोलन का नेतृत्व मुख्यतः किसके हाथों में हुआ था? बारदोली आंदोलन का नेतृत्व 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 मुख्यतः किसके हाथों में हुआ था? सरदार पटेल, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू या बाल गंगाधर तिलक? आंसर आप लोगों को लिख लेना Sardar Patel, option number A आप लोगों को लिख लेना है, ठीक है लाडलो। निम्नलिखित में से किसके द्वारा वीर भारत समाज का गठन किया गया था? वीर भारत समाज का गठन किसके जरिए किया गया था? याद रख लेना भाई, केसरी सिंह बारेठ के जरिए किया गया था। ऑप्शन नंबर ए, किसके जरिए? केसरी सिंह बारेठ के जरिए। चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा किस छावनी के क्रांतिकारियों ने दिया था? कि चलो दिल्ली मारो फिरंगियों का नारा किस छावनी के क्रांतिकारियों ने दिया था? ये नारा दिया था भाई एरिनपुरा छावनी, ऑप्शन नंबर सी। किस छावनी ने दिया था? एरिनपुरा छावनी ने दिया था नारा। गोविंद गिरी ने किस सभा की स्थापना की थी? मोस्ट लगा लो भाई, गोविंद गिरी ने कौन सी सभा की स्थापना की गई थी? संप सभा की स्थापना की थी भाई गोविंद गिरी ने, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी लिख लेना है, संप सभा, एकदम बिल्कुल परफेक्ट क्वेश्चन, ठीक है। देखिए दक्षिण राजस्थान में भारत आंदोलन का संस्थापक कौन थे? दक्षिणी राजस्थान में भगत आंदोलन का संस्थापक आप लोगों को बताना है। भगत आंदोलन के संस्थापक थे गोविंद गिरी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों को लिख लेना है, गोविंद गिरी, परफेक्ट क्वेश्चन है। बेंगू किसान आंदोलन 1921 का नेतृत्व किसने किया था? 19 का 21 का नेतृत्व किया था राम नारायण चौधरी के जरिए किया गया था। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों को लगा लेना, Ram Narayan Chaudhary is the perfect question, ठीक है लाडले बच्चों। देखिए कटराथल गांव की कटराथल गांव की दस हजार जाट महिलाओं ने 1934 में किसान आंदोलन में भाग लिया, इसका नेतृत्व किसने किया था भाई? 69 का आंसर देख लेना है, किशोरी देवी आप लोगों का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करके, ठीक है। किशोरी देवी आप लोगों को लिख लेना है। मैंने क्या कहा, एक भी बच्चे को मिस नहीं करना है एक भी क्वेश्चन। इनमें से कौन भूतपूर्व कोटा राज्य की महिला सेनापति थी? भूतपूर्व कोटा राज्य की महिला सेनापति कमला स्वाधीन, ऑप्शन नंबर सी आप लोगों को लिख लेना। कौन थी भाई? कमला स्वाधीन, लिख लेना, एक भी बच्चे को मिस नहीं करना है। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? अब बताओ भाई, इनमें से सुमेलित कौन सा नहीं होगा? ये हो जाएगा आपका इंदिरा गांधी नहर परियोजना राजस्थान व पंजाब, ठीक है। इंदिरा गांधी नहर परियोजना राजस्थान एवं पंजाब बिल्कुल परफेक्ट क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है, जो आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। माई बजाज सागर परियोजना संयुक्त उपकरण है। माई बजाज सागर परियोजना संयुक्त जो उपकरण है ना, इसके बारे में आपको बताना भाई। ये हो जाएगा आपका गुजरात एवं राजस्थान, ठीक है, बिल्कुल लिख लेना भाई। कौन सी हो जाएगी? गुजरात और राजस्थान। आप लोग बातें ना करो, आप लोग सिर्फ कमेंट का जवाब दो और आंसरों का जवाब देते रहें।
राजस्थान का धान्यागार कहा जाने वाला क्षेत्र सिंचाई के लिए पानी कहाँ से लेता है? बताओ भाई, सिंचाई के लिए जो पानी लेता है ये कहाँ से लेता है? गंग नहर, यमुना नहर, गुड़गांव नहर या भाखड़ा शहर, ठीक है। 73 का आंसर हो जाएगा आपका गंग नहर, एकदम बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गंग नहर है जो, ठीक है ना। राजस्थान की प्रथम नहर सिंचाई परियोजना किस रियासत में प्रारंभ हुई थी भाई? बताओ भाई, किस रियासत में ये प्रारंभ हुई थी? शाहपुरा, बीकानेर, कोटा या फिर झालावाड़? आंसर देख लो, बीकानेर एकदम बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा बीकानेर, ठीक है, बीकानेर एकदम बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी करके। अगला क्वेश्चन देखो, देखिए सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना स्थित है। सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना बूंदी में, कोटा में, डूंगरपुर में या फिर बांसवाड़ा के अंदर, ठीक है। इसका आंसर देख लेना है, डूंगरपुर बिल्कुल परफेक्ट क्वेश्चन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों को लगा लेना है, Dungarpur is the right answer होगा डूंगरपुर। घबराओ मत, हर क्वेश्चन में लाजवाब का बता रहे हैं भाई, आपको आंसर बता रहे हैं, इसलिए चूकना नहीं है। इंदिरा गांधी नहर राजस्थान में कहां से प्रवेश करती है? देखिए कोना गांव गंगानगर से, यह हो जाएगा आपका मसीता वाली हनुमानगढ़ से, हिंदू मल, देखिए याद कर लेना आपका हिंदू मल कोट से गंगानगर, या हो जाएगा रावतसर हनुमानगढ़ से। आंसर देख लो, एकदम बिल्कुल परफेक्ट क्वेश्चन, ये हो जाएगा आपका मसीता वाली हनुमानगढ़, मस्ता वाली हनुमानगढ़ ऑप्शन नंबर बी करके हो जाएगा। छापी धाव किस जिले में है? छापी धाव के बारे में बताओ, बारा, कोटा, झालावाड़ या फिर टोंक के अंदर, ठीक है। टोंक तो आपका नवाबों के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों को लिख लेना एकदम परफेक्ट तरीका से। देखिए आईजीजी आईएजीजी की लिफ्ट नहरों में सबसे लंबी लिफ्ट नहर कौन सी है? सबसे लंबी लिफ्ट नहरों के बारे में बताना है। इसका आंसर क्या हो जाना भाई? Kanwar Sen is the right answer होगा आपका, कंवर सेन, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी करके कंवर सेन है जो, ठीक है। राजस्थान में देखिए कुबट पट्टी वाले जिले हैं, राजस्थान में कुबट पट्टी वाले जो जिले हैं ना, कुबट पट्टी वाले जिले, उनके बारे में बताना है 79 का आंसर, ठीक है। और 79 का अजमेर और नागौर आप लोगों को लिख लेना भाई, ठीक है लाडलो। कौन सा हो जाएगा भाई? अजमेर और नागौर एकदम राइट आंसर हो जाएगा, अजमेर और नागौर, बिल्कुल परफेक्ट क्वेश्चन लगा लेना है, घबराओ मत जी। इंदिरा गांधी मुख्य नगर की लंबाई क्या है, क्या है? इंदिरा गांधी मुख्य नहर की लंबाई बतानी है। नहर की लंबाई कितनी हो जाएगी? देखिए इंदिरा गांधी नहर की जो टोटल लंबाई है ना वो हो जाएगी 445 किलोमीटर। भूल मत जाइए भाई, एग्जामों में जब आते हैं ना तो बच्चे थोड़े से डिस्टर्बेंस हो जाते हैं, थोड़ा शेयर भी कर दो है ना। चलो देखिए जिलों के निम्नलिखित समूह में से किस समूह में इंदिरा गांधी नहर का देखिए पानी पीने के उद्देश्य के लिए उपयोग में लाया जाता है?
जाएगा, इसके बारे में बताओ भाई 81 का। इसका आंसर हो जाएगा झुंझुनू, सीकर, नागौर और बाड़मेर, ठीक है। झुंझुनू, सीकर, नागौर और बाड़मेर आप लोगों को लिख लेना भाई, ठीक है लाडले बच्चों। जवाई बांध से लाभान्वित नहीं होने वाला जिला कौन सा है? जवाई बांध से लाभान्वित नहीं होने वाला जिला बताओ भाई। सिरोही, उदयपुर, बाड़मेर, राजसमंद। अब बताओ, इतना शानदार क्वेश्चन चल रहा है। बाड़मेर आप लोगों को लिख लेना एकदम परफेक्ट तरीका से, ठीक है लाडले बच्चों। सुमेलित कीजिएगा, ये अच्छा क्वेश्चन है, आप लोगों को बताना सुमेलित करके आपस में एक दूसरे को जो, ठीक है। इसका आंसर मैं आप लोगों को कमेंट करने के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। इसका आंसर आप हमें खुद ही कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है भाई। छापी सिंचाई परियोजना अवस्थित है, छापी सिंचाई परियोजना के बारे में बताओ, ये कहां पर अवस्थित है? ये झालावाड़ के अंदर है। ऑप्शन नंबर ए, छापी सिंचाई परियोजना झालावाड़ के अंदर पड़ती है, ठीक है। चंबल घाटी परियोजना याद कर लेना, पर निम्नलिखित में से बांध राजस्थान में है। चंबल घाटी परियोजना पर निम्नलिखित में से दो बांध राजस्थान में है, वो कौन कौन से भाई? एक तो जवाहर सागर बांध और राणा प्रताप सागर बांध, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों को लगा लेना है। निम्नलिखित में से कौन चौधरी कुंभ रामनगर द्वारा लाभान्वित है? अच्छा क्वेश्चन है, ये आंसर हो जाएगा आपका हनुमानगढ़ और झुंझुनू, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए लिख लेना भाई, हनुमानगढ़ और झुंझुनू। शेखावाटी के अंत प्रवाहित क्षेत्र में निर्मित कच्चे जल स्रोतों को किस नाम से जाना जाता है? कच्चे जल स्रोतों को किस नाम से जाना जाता है? ये हो जाएगा आपका नाडा, एकदम बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका नाडा, परफेक्ट क्वेश्चन होगा, ठीक है लाडले बच्चों। सारी बात समझ में आ रही होंगी आप लोगों के। निम्नलिखित में से सुमेलित कीजिएगा, अब आप लोग कमेंट करके बताओ, ये भी आपका सुमेलित, चलो इसको तो मैं कर दूंगा सुमेलित। सिद्ध मुख का संबंध किससे हो जाएगा? हनुमानगढ़ और चूरू से। नर्मदा परियोजना जालौर बाड़मेर, और जवाई परियोजना जालौर पाली और जोधपुर, और जाखम परियोजना तो उदयपुर एवं प्रतापगढ़। ये तो आपका हो जाएगा फोर वन टू थ्री। समझ में आया नहीं आया तो शेयर करो जल्दी जल्दी प्यारे बच्चों। देखिए माधो बांध किस जिले में है? दौसा में, जयपुर में, अलवर में, भरतपुर में। माधो बांध आपका दौसा के अंदर पड़ता है, बिल्कुल याद आप लोगों को लगा लेना है। राणा प्रताप सागर सिंचाई परियोजना किस नदी पर स्थित है? ये अच्छा क्वेश्चन है भाई। राणा प्रताप सागर सिंचाई परियोजना किस नदी पर स्थित है? उस नदी का नाम क्या हो जाएगा? चंबल, एकदम बिल्कुल सही है। बताओ चंबल की लंबाई कितनी है, कितने किलोमीटर की है, कमेंट करो। राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर का प्रवेश देखिए बिंदु निम्नलिखित में से कौन सा जिला है? इसका आंसर बताओ भाई कौन सा जिला हो जाएगा? जोधपुर।
गंगानगर, हनुमानगढ़ और चूरू। आंसर हो जाएगा भाई हनुमानगढ़, ठीक है, आप लोगों को लिख लेना भाई, ठीक है। मध्य प्रदेश व राजस्थान के संयुक्त बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। बहुउद्देशीय जो नदी घाटी परियोजना है ना, माई, ब्यास, चंबल या फिर भाखड़ा नांगल, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? चंबल। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों को लग, लगा लेना भाई, Chambal is the right answer हो जाएगा चंबल, ठीक है लाडले बच्चों। कोटा बैराज का निर्माण किस उद्देश्य से किया गया है? कोटा बैराज का निर्माण किस उद्देश्य से आ, किया गया भाई बताओ भाई, कोटा बैराज का उद्यान किस उद्देश्य से किया गया है? सिंचाई आप लोगों को लिख लेना भाई, कौन सा हो जाएगा? सिंचाई एकदम परफेक्ट क्वेश्चन है, अब तो समझ में आ गई होगी आप लोगों के, सिंचाई इज द राइट आंसर होगा सिंचाई, ठीक है लाडले बच्चों। अगला क्वेश्चन देखिए, गंग नहर का निर्माण अवधि है। गंग नहर की जो निर्माण अवधि है ना, इसके बारे में बताओ। गंग नहर की निर्माण अवधि के बारे में बताओ भाई, गंग नहर की निर्माण अवधि 94 का आंसर ये हो जाएगा आपका 1922 और 27, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया? आ गया होगा भाई, ठीक है। चलिए, नर्मदा नहर द्वारा कौन से जिले में पेयजल आपूर्ति होगी? इसके अंदर बताना है, इसके अंदर कौन से के अंदर पेयजल आपूर्ति होगी, ठीक है। पेयजल आपूर्ति के बारे में बताना है नंबर 95 का, ठीक है। और 95 का तो ऑप्शन नंबर बी जालौर और बाड़मेर, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों को लिख लेना, जालौर और बाड़मेर, ठीक है लाडले बच्चों। चंबल घाटी परियोजना पर निम्नलिखित में से दो बांध राजस्थान में है। चंबल घाटी परियोजना पर दो बांध राजस्थान में कौन कौन से हैं भाई, ठीक है। देखिए, गांधी सागर एवं राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर एवं एवं गांधी सागर, जवाहर सागर एवं राणा प्रताप सागर, कोटा बैराज एवं गांधी सागर, ठीक है। इसका आंसर देख लो भाई, जवाहर सागर एवं राणा प्रताप सागर, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों को लिख लेना है। सुमेलित कीजिएगा लाडले बच्चों, इनको आपस में सुमेलित करके बताना है। परियोजना का नाम और संबंधित जिला, परियोजना का नाम और संबंधित जिला आप लोगों को बताना है, समझ में आपके आ जाएगी। 97 का आंसर आप लोगों को देख लेना, जो मैं आप लोगों को सुमेलित करता हूं उसके बारे में थोड़ा सा ध्यान रखना भाई, ठीक है। सबसे पहले छापी का झालावाड़, चोली का झालावाड़, पांचना करौली और हो जाएगा आपका परवन लिफ्ट 12। समझ में आई ना? तीन क्वेश्चन और रहे हैं भाई। गंग नहर जो सबसे पुरानी नहरों में से है, नहरों में से है, उसका निर्माण गंगा सिंह ने कब करवाया था भाई? गंगा सिंह ने निर्माण कब करवाया था इसका, ठीक है। नंबर 98 का आंसर देख लेना है, ये हो जाएगा आपका 1927 के अंदर कराया गया था, ठीक है। समझ में आ रही है ना, ऑप्शन नंबर बी करके।
इंदिरा गांधी नहर परियोजना राजस्थान के किस क्षेत्र को सिंचाई और पीने का पानी प्रदान करती है? सिंचाई और जो पीने का पानी प्रदान करती है ना, वो पश्चिमी क्षेत्र आप लोगों का बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, पश्चिमी क्षेत्र इज द राइट आंसर. ठीक है लाडले बच्चों, लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बांध मिट्टी से बना है? मिट्टी से कौन सा बांध बना हुआ है? मेजा, पांचना, जवाई या फिर जाखम? इसका आंसर आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा एक एक बच्चे को, ठीक है। और आपके आने वाली BSTC, PTET, आपकी CET, ठीक है, आपकी पुलिस, सबके लिए बड़ी उत्तम क्लास है राजस्थान जीके की। इसलिए इस क्लास को डेली कितने बजे होती है भाई? 8 PM पर आप लोगों की एक क्लास चालू हो जाती है, तो प्लीज आप इसे लाइव लिया करें भाई, ठीक है। तो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर देना।